काफी लोगों के जीवन में कर्ज की समस्या इतनी ज़ादा होती है कि उनकी तनका तो बिल्कुल ठीक होती है लेकिन फिर भी वे अपने लिए ना तो कुछ जोड़ पाते हैं और ना ही कुछ कर पाते हैं जितना भी वे कमाते हैं सब कुछ करज में ही व्यर्थ हो जाता है पूरा जीवन केवल करज ही बढ़ते हुए रह जाते हैं और तब भी उनके मन में बिल्कुल भी शांती नहीं रहती है क्योंकि 24 गंटे ही करज की समस्या उन्हें इस प्रकार जकड के घेर के रखती है कि मन ब फ्याल विचार इतने जादा आते हैं कि वे रात को भी ठीक से नहीं सोपाता है 24 गंटे ही वे मर मर के गुट-गुट के ही जीता रहता है तो दोस्तों आज के इस वीडियो में एक ऐसे खास प्रयोग के बारे में हम आपको बताएंगे जो विशेश कर बर्गत विरिक्ष से जुड़ा हुआ प्रयोग है लेकिन ये प्रयोग इतना जादा तीवर है कि चाहे आपके जीवन में करज की कितनी भी जादा ही समस्या क्यों ना हो तुरंत ही हर प्रकार के कष्ट से हर प्रकार के करज से तुरंत मुक्ती प्राप्त होती है लेकिन इस प्रयोग को आपको के लेकिन करना किस प्रकार है इस वीडियो में हम आपको बताएंगे लेकिन सबसे पहले वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में उम्नम शिवाय हर हर महादेव अवश्य ही लिख दें क्योंकि भगवान शिव का वास केवल बरगद व्रिक्ष में होता है काफी लोग इस बार अफवाय आपने इसलिए सुनी है क्योंकि बरगद का व्रिक्ष बहुत ही जादा खास और चमतकारी होता है कहीं आप उसका लाब ना उठा ले इसलिए इस तरह की अफवाय जन्म में फैलाई जाती हैं जिससे बरगद व्रिक्ष से लोग डरने लग जाएं और हमेशा ही द इवन में बहुत जादा कष्ट आते थे या फिर चिंताएं उन्हें बहुत जादा घेर लेती थी कभी उनके मन में गबराहट होती थी या कोई भी ऐसा संकट उन्हें घेर लेता था तो बस पर एक कारह को जरूर करते थे कि बाहर घूमने जाते थे और बरगद व्रिक्ष क वहीं पर रोज बिदा दे थे केवल इतना करने मातर से उनका हर एक संकट हर एक चिंता हर एक घबराहट बरगद व्रिक्ष अबरे अंदर समा लेता था तो ऐसा आखिर क्यों होता है ये भी हम आपको बताएंगे सबसे पहले तो आप ये जान लें कि बरगद व्रिक्ष में संकट आता है तो इसका मतलब ये है कि उसके साथ चक्रों में से किसी एक चकर में कुछ ना कुछ गडबढ हो गई है जैसे कि करज की समस्याइं होती है तो वे जुड़ी हुं है मणिपूर चक्र से इसी प्रकार अगर किसी व्यक्ति को बहुत जादा तंतर मंत्र की आई दिन कराते रहते हैं और उन पर बड़ी असानी से हो जाता है तो ये बताता है कि उन व्यक्तियों का मूलाधार चकर बहुत ही जादा कमजोर है जिन लोगों का मूलाधार चकर कमजोर होता है ऐसे लोग स्वेम को देख कर भी खुद अपने आपको ही देख कर डर भी जात कि जिन लोगों को वे जानते हैं अचानक से उन्हें देख लेते हैं तब भी टर जाते हैं क्योंकि उनका मुलाधार चक्र कमजोर होने के कारण बहुत सारे लोग उन्हें नजर लगाते रहते हैं कोई न कोई शत्रून पर कुछ करा देता है तो इसलिए वे हमेशा परिशान ह को आप सुयम करके देख सकते हैं कि बर्गद विक्ष के तने पर या तो आप चड़कर बैठ सकते हैं और 10-15 मिनिट वहाँ पर समय बिता सकते हैं तुरंत जब ऐसा करेंगे तो बहुत ही जादा सुखद मैसूस आप करने लग जाएंगे जैसे कि कोई परिशानी आपकी सोक रहा है अब दूसरी चीज यह है जो लोग पेड़ पर ना चड़ पाएं वैसे तो बर्गद विक्ष पर चड़ना बेहद आसान रहता है लेकिन उसके तने से उसकी जो टहनिया है उस पर कमर लगा कर भी आप बैठ कर थोड़ा समय वहाँ पर बिता कर आ सकते हैं अब ही हरान रह जाएंगे कि रोज प्रति दिन बर्गद विक्ष आपके संकटों को आपकी परेशानी को अपने अंदर सोखने लग जाएगा क्योंकि ये एक ऐसा विक्ष है कि इसका विस्तार कभी भी थमता नहीं है ये विस्तार अपना इतना फैला देता है कि इसकी जो खास जानकारी जो बिलकुल भी कभी भी फैल नहीं होती है कि इसी चैनल में हमेशा खास चीज़े आपको बताई जाती है जिससे आप उनका लाब उठा सकें इसलिए सब्सक्राइब अवश्य करके रखा करें अब दूसरी चीज यह है दोस्तों कि जिन लोगों के जीवन मे धन की समस्याइं होती हैं वैसे तो आपको यह बता दें कि तंत्र में यह बता जाता है जिस भी व्यक्ति के जीवन में धन होता है पेहले से ही उसके कर्मों के अनुसार टै हो जाता है कि वे कितना धन कमाएगा कितना उसके जीवन में यश्र, वैभभू होगा और कितनी धन की समस्याइं उसके जीवन में होने वाली है उपाये करके साधनाये करके वे अपने कर्मों को अच्छा करता है बढ़ाता है यही कारण है कि उसके जीवन में धन की समस्याइं फिर दूर होने लग जाती है लेकिन कितने धनवान आप बनने वाले हैं ये ग्रहों से पहले ही तै हो जाता है अब इसी चीज़ को चेंज करने के लिए बर्गत विक्ष का एक सबसे ज़्यादा खास प्रयोग ये है कि जब भी जीवन में धन की समस्याइं होती हैं आवशकता पढ़ती है जैसे कि करज की समस्या में आप करज नहीं चुका पा रहे हैं परेशानी हो रही है तो आप एक कारे करें कि किसी भी पूर्णिमा पर आप सुबह सुबह बिल्कुल बर्गत विक्ष के पास जाकर उसकी जटाएं होती हैं जो उपर जड़े दिखाई देती हैं लटकी रहती है उन जडों में आपको एक गांठ लगा देनी हैं बर्गत विक्ष को नमस्कार करना है अपने समस्याइं बोलनी हैं और उसकी एक जड में गांठ लगा के बस अपने घर आ जाना है ये खास प्रयोग तब किया जाता है जब जीवन में बहुत ज़्यादा आवशक्ता धनकी पड़ती है इसलिए इस प्रयोग को केवल तब ही करना है जब जीवन में धनकी समस्याएं हो और कहीं से भी धन आपको प्राप्त ना हो पा रहा हो आपको बता दें कि जब आप उस विरिख्ष की होकर फिर आपको प्राप्त होता है यानि कि जो धन आपको भविश्य में प्राप्त होने वाला था जो पहले होने वाला था तो वो आपको वर्तमान में मिलना शुरू हो जाएगा लेकिन क्योंकि जैसा कि हमने आपको बताया है कि तभी करना है जब आपके जीवन में धनकी समस्याइं बहुत जादा अधिक होती हैं क्योंकि इस प्रयोग से आप अपने ही भविश्य से वर्तमान में धन फास्ट कर रहे हैं यानि कि जैसा कि हमने पहले आपको बताया था कि हर एक व्यक्ति के जीवन में कितना उसे धन मिलने वाला है वो पहले से ही तै हो जाता है तो जो धन आपको भविश्य में आपका रखा हुआ है वो आप अभी इस्तेमाल करने के लिए यह प्रयोग करते हैं तो जब धन की समस्याइं होती है तब ही इस प्रयोग को करना है अब तीसरी चीज़ यह है कि को की व्यापार है आप जहां पर धन रगते हैं वहां पर एक तीसरा कारह ये कर सकते हैं कि जो बरंगत विक्ष की जड़ होती है उसे एक दिन पहले जाकर निमंतरन आप दे आएnh कि हे बरंगत महाराज मेरे जीवन में धन की समस्या हैं कल मैं आऊंगा और आपकी जड़ लेकर जाऊंगा इस प्रकार निमंतरन देकर आप आजाएं और अगले दिन जाकर इस पीरिड की थोड़ी सी जड़ को निकाल कर लेकर आजाएं इस जड़ को लाकर आपको इस जड़ को लाल चंदन से बिलकुल अच्छी तरह से लेप कर देना है और उसके बाद किसी भी लाल रुमाल में लाल कपड़े में इस जड़ को भरके अपने कैश बॉक्स में या फिर अपनी तिजोरी में जहां पर आप व्यापार करते हैं जहां पर लेंदेन होती रहती है वहाँ पर केवल इस जड़ को स्थापित किया जा सकता है केवल इतना करने मात्र से इस जड़ को जहां भी आप रखते हैं वहां का विस्तार बिलकुल भी थमता नहीं है क्योंकि बर्गत विक्ष की जड़ होती है उसमें अपार उरजाएं होती ह उसमें एक ऐसी ताकत होती है कि यह जहां भी होती है वहां का विस्तार भी बढ़ाने लग जाती है बरगद वृक्ष की जो जड़े होती है उसके तो वैसे बहुत सारे प्रयोग होते हैं जो आने वाले वीडियो में भी निश्चित बताएंगे लेकिन इस वीडियो में जो प परगद रिख्ष के पास आपको जाना है और जड़ को निकाल कर लेकर आना है सूरज की रोशनी में इस जड़ को आपको नहीं निकालना है क्योंकि ये बिल्कुल प्रभावहीन होती है ब्रह्मुरत में आप कोई भी समय चुन ले चार बजे जाकर साड़े चार बजे जाकर जिस समय सूरज उगता है उससे थोड़ा सा आदा घंटा पहले पंद्रा मिनट पहले जाकर आप जड़को निकाल लें। और उसके बाद जिस प्रकार हमने आपको बताया है विदिवत पूजा करके अपने कैश बोक्स में इस जड़को रख लें। ये जो उपाय होते हैं ये बड़े ही जड़ा खास दंतरुक्त होते हैं तो जिस प्रकार बताया जाते हैं बिल्कुल उसी प्रकार आपको करने हैं। केवल इतनी चीजों को अगर आप कर लेते हैं तो धन की समस्याएं और कर्ज की समस्याएं फिर आपके जीवन में हो ही नहीं सकती हैं। इस खास जानकारी को अन्य लोग के साथ भी अवश्य शेयर करें जिससे सभी लोग इस जानकारी का लाव उठा सकें और अपने जीवन में आगे बढ़ सकें और अपने जीवन में सुखी रह सकें। तो दोस्तों आज के लिए केवल इतना ही अगले वीडियो में मिलते हैं। ओम नमस्षिवाय हर हर महादेव